हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं साइंस के और जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एनएफसी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा। ऑलरेडी मैंने मैथ का क्वेश्चन आपको ट्वेंटी क्वेश्चन हल करा दिया था, ठीक है। मैथ का यदि आप क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर मैथ के क्वेश्चन को देख सकते हैं। और एक खास बात, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप Work Assistant या स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड की एग्जाम देने ले जा रहे हैं प्रिलिमिनरी टेस्ट के लिए, तो आप 18 प्रैक्टिस सेट आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एनपीसीआईएल का, जो कि सेम पैटर्न होता है एनएफसी का, एनएफसी हो गया, एनपीसीआईएल हो गया, या बार्क हो गया, या आईजीसीआरए हो गया, या वीईसीसी हो गया, या वीएसएससी हो गया। जितने भी स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड और Work Assistant की पेपर होते हैं, लगभग सिलेबस दोनों का सेम होता है। तो चलिए आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा 18 प्रैक्टिस सेट जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। चलिए इक्कीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिया है इस चिन्ह का क्या अर्थ है। तो जो चिन्ह दिखाया गया है इस चिन्ह का अर्थ होता है प्रतिबंध समाप्ति चिन्ह। क्या अर्थ होता है? प्रतिबंध समाप्ति चिन्ह। और ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, वहां से जाकर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? तो दक्षिण गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? गोदावरी नदी को दक्षिण दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, रत्नागिरी निम्नलिखित में से किस फल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो रत्नागिरी जो है ये किस फल के लिए? अनानास के लिए, फल के उत्पादन के लिए काफी प्रसिद्ध है। अगला है, महाराष्ट्र के निम्नलिखित में से किस जिले में चंदौली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो चंदौली राष्ट्रीय उद्यान ये जो स्थित है सांगली में, सांगली में, महाराष्ट्र के सांगली में चंदौली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला क्वेश्चन है, केसरी एक मराठी समाचार पत्र है जिसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा केसरी एक जो है उसका स्थापना किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वर्ष का कौन सा दिन महाराष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो महाराष्ट्र दिवस के रूप में किसे मनाया जाता है? कौन से? एक मई को महाराष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, चार मीनार कहाँ स्थित है? तो बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल में हावड़ा पुल किस नदी पर बनाया गया है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन, हुगली नदी के किनारे बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कुश्ती के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा शहर है महाराष्ट्र में? कोल्हापुर जो है ये कुश्ती के लिए काफ़ी फेमस जगह है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबा सीमा साझा करती है? तो कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करती है? चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश जो है ये भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करती है, क्योंकि ये क्या है, बीच में घिरा हुआ है एक तरह से। अगला है, पृथ्वी अपनी अक्ष पर कितने अंश घूमी अपने अक्ष पर कैसे घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर, तो आपको पता होना चाहिए पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानक नहीं है? मानक कौन सा नहीं है इसमें? तो जो मानक नहीं है, देखिए मीटर, सेकेंड और किलोग्राम, ये मानक है, और जबकि लीटर क्या है, व्युत्पन्न राशियां हैं। अगला क्वेश्चन है, बर्फीली ठंडे पानी से भरे हुए इस गिलास की बाहरी सतह पर देखी गई पानी की बूंदें किसके कारण बन, बनी होती हैं? तो जो देखिए गिलास में अगर ठंडा पानी भर के रख दिया जाए तो उसके बाहर सतह पर छोटी छोटी पानी की बूंदें बन जाती हैं, किसके कारण? संघनन के कारण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आयोडीन की कमी से होता है, क्या होता है? आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है। क्या होता है? घेघा रोग। अगला क्वेश्चन है, वृद्ध महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस मुख्य रूप से पाया जाता है, ये किसकी कमी से होता है? तो ये होता है कैल्शियम की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में विलेय है? तो जल में विलेय है विटामिन सी। अगला है, संपूर्ण आहार रोटी और अनाज में समृद्ध होती है, क्या समृद्ध होती है? तो देखिए संपूर्ण आहार रोटी और अनाज में कार्बोहाइड्रेट, रेशे और विटामिन बी भरपूर मात्रा में होती है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम, तो विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बल व आघूर्ण को कैसे परिभाषित किया जाता है? तो देखिए बल व आघूर्ण को किससे पर, पर किया जाता है? करेक्ट यहाँ आंसर न्यूटन के द्वितीय नियम में, न्यूटन के द्वितीय नियम से F equal to M A बनकर आता है। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट गेंद को पकड़ना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो क्रिकेट गेंद को जब पकड़ा जाता है वो रेखीय संवेग के आधार पर या सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सामग्री एक इंसुलेटर नहीं है? इंसुलेटर नहीं है तो कौन है? तांबा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये इंसुलेटर नहीं है। इंसुलेटर क्या होता है? जिससे विद्युत या विद्युत प्रवाहित ना हो सके, इंसुलेटर कहलाता है। तो तांबा में तो विद्युत प्रवाहित होती है, लेकिन प्लास्टिक, लकड़ी और कांच में नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, निम्नलिखित में से गैस के रिसाव का पता किसके द्वारा आसानी से लगाया जाता है? तो किसके द्वारा आसानी से लगाया जा सकता है गैस का पता? विटामिन डी, सॉरी, किसके द्वारा आसानी से लगाया जाता है गैस के रिसाव का पता? तो ये एथिल मरकैप्टन की असहनीय गंध की तीव्रता विसरण के कारण हम जो गैस की है उसे रिसाव का पता लगा लेते हैं। अगला है, मानव आंख वस्तु का चित्र कहाँ बनती है? तो मानव आंख का वस्तु का जो चित्र बनता है ये रेटिना पे बनता है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैव गैस यानी कि बायोगैस का मुख्य संघटक क्या है? तो जैव घटक यानी बायोगैस का मुख्य घटक जो है ये मीथेन है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीवाश्म ईंधन में संग्रहित ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? तो जीवाश्म ईंधन में संग्रहित ऊर्जा का अंतिम स्रोत जो है ये सूर्य है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो खरीफ फसल सरसों नहीं है, बाकी मक्का, कपास, उड़द ये सब क्या है, खरीफ फसल है। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति में सब डॉट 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 शामिल है। तो हरित क्रांति ये किससे, कैसी क्रांति है? तो ये ये हरे भरे पेड़ पौधों से संबंधित है। तो देखिए, केवल फसल की विविधता में सुधार करना, केवल खाद का अधिक उपयोग करना, केवल सिंचाई का विस्तार करना। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। हरित क्रांति उपरोक्त सभी से शामिल है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल सबसे अधिक निम्न से होती है। सबसे अधिक चाल बताना है, स्टील में, निर्वात में, अल्कोहल में, एयर में। तो याद रखिएगा ध्वनि की सबसे अधिक जो चाल होता है ये किसमें होता है? ये स्टील में होता है। अगला क्वेश्चन है, किस गैस का उपयोग उन प्लास्टिक बैगों को फ्लश करने के लिए किया जाता है जिनमें तेल में तले हुए चिप्स या अन्य खाद्य पदार्थों को बिक्री के लिए पैक किया जाता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी नाइट नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति डॉट डॉट की संभावना को कम करती है। तो स्वच्छ जल जो है उस पेयजल की आपूर्ति जो है ये कौन करता है? जल जनित रोग की संभावना को कम करता है। तो स्वच्छ पेयजल का मतलब है जितने भी जल से होने वाले रोग हैं, ठीक है, स्वच्छ जल, तो उसे हमें नहीं होगा। तो इसलिए जल जनित रोग जो होता है अगर हम पेय, शुद्ध पेयजल पीते हैं तो नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार हमने 50 क्वेश्चन आप लोगों को से डिस्कस कर दिया है। मैथ का क्वेश्चन नहीं देखा है तो जरूर जाकर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि एनएफसी से जुड़े सभी अपडेट आपको मिल जाए और अन्य जॉब की जानकारी और अपना प्रिपरेशन करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video guys.